हेलो फ्रेंड, मैं Indrajit Kumar एक बार दोबारा से आप लोगों को स्वागत करता हूं अपने इस नए Video में। तो फ्रेंड, आज के इस Video में मैं आप लोगों को एक LIC के न्यू प्लान के बारे में बताने वाला हूं। तो दोस्तों, ये जो LIC का नया प्लान है उसका शुरुआत दोस्तों इसी महीना और इसी साल हुआ है। तो दोस्तों, आज के इस Video में मैं आप लोगों को इस प्लान से रिलेटेड, जो प्लान का शुरुआत दोस्तों इस महीना हुआ है, इसके रिलेटेड मैं आप लोगों को सारा कुछ बताऊंगा। जैसे कि दोस्तों, ये प्लान में क्या क्या मैच्योरिटी डेट पर बेनिफिट वगैरह आप लोगों को मिलने वाला है। उसके अलावा दोस्तों, मंथली में आप लोगों को कितना पैसा जमा करना होगा ये LIC plan में। तो दोस्तों, अगर आप भी इंटरेस्ट रखते हो LIC में पैसा वगैरह जमा करने में, तो दोस्तों आज का इस Video बहुत अधिक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैं आप लोगों को इस प्लान से रिलेटेड सारा कुछ आगे चल के अपने इस Video में बताऊंगा। तो दोस्तों, Video स्टार्ट करने से पहले मेरा आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए होंगे तो एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और दोस्तों Video आप लोगों को अच्छा लगेगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आज के इस Video में अभी शुरुआत करता हूं आप लोगों को और सारा चीज इस प्लान से रिलेटेड आप लोगों को समझाता हूं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हो, ये मैं आप लोगों को अपने स्क्रीन पर लेकर आता हूं और आप लोगों को सारा कुछ ये प्लान से रिलेटेड समझाता हूं। तो दोस्तों देखिए, ये जो प्लान है इसका नाम है, आप यहां पर देख सकते हो lic Amrit Baal plan. तो दोस्तों ये प्लान है, इसके बारे में मैं आप लोगों को आज सारा डिटेल्स देने वाला हूं। तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर ये प्लान का नाम है, तो देख सकते हो भारतीय जीवन बीमा हो गया। उसके अलावा दोस्तों ये प्लान देख सकते हो दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है 17 फरवरी 2024 को, मतलब दोस्तों 17 फरवरी 2024 को ये प्लान आया हुआ है LIC का। तो दोस्तों ये प्लान में आप लोगों को काफी अच्छा बेनिफिट वगैरह मिलने वाला है। दोस्तों मैं आप लोगों को ये प्लान से रिलेटेड सारा कुछ आगे चल के बताऊंगा। तो दोस्तों सेकेंड पॉइंट में जैसे कि आप देख सकते हो यहां पर लिखा गया दोस्तों lic Amrit Bal 874 plan benefit features, मतलब <clears throat> मतलब दोस्तों कि क्या क्या ये प्लान में फीचर्स बेनिफिट वगैरह मिलने वाला है उसके बारे में भी मैं आप लोगों को समझाऊंगा। तो दोस्तों यहां पर जैसे कि देख सकते हो सारा कुछ मैं पॉइंट बाय पॉइंट करके ये फीचर्स बेनिफिट वगैरह आप लोगों के लिए ढूंढ के लाया हूं। तो दोस्तों आप लोगों को ये पॉइंट को मतलब स्टेप बाय स्टेप करके अच्छे तरीका से समझना होगा, क्योंकि दोस्तों ये LIC में अगर पैसा वगैरह आप इन्वेस्ट करते हो तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या क्या बेनिफिट वगैरह मिलता है, ताकि दोस्तों प्लान लेने के बाद आप लोगों अगर मान लो मौका मिले अगर फायदा उठाने का यह प्लान से रिलेटेड, तो आप इसे इस्तेमाल करके ले सको, क्योंकि प्लान के पहले आप लोगों को बहुत अधिक इंपॉर्टेंट होता है समझना। तो दोस्तों फर्स्ट में आप देख सकते हो जैसे लिखा गया है ये दोस्तों प्लान है Amrit Bal plan is non linked guarantee benefit plan. तो दोस्तों नॉन लिंक का मतलब ये होता है बेनिफिट, मतलब यहां पर देख सकते हो जैसे लिखा हुआ है नॉन लिंक्ड गारंटीड बेनिफिट। मतलब दोस्तों देखिए यहां पर मैं एग्जांपल देने वाला हूं सहारा का। जैसे कि मान लो दोस्तों आप सहारा में पैसा वगैरह हर एक महीना जमा करते थे, लेकिन दोस्तों आज के इस टाइम में सहारा तो बिल्कुल डूब चुका है, आप लोगों का पैसा फंस गया, मिल भी सकता नहीं भी मिल सकता। लेकिन दोस्तों आप एलआईसी में पैसा वगैरह जमा करते हो तो आप लोगों को गारंटी मिलता है कि आप लोगों का पैसा डूबेगा नहीं, कोई भी हाल में आप लोगों को पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा लेकिन डूबेगा नहीं। ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों देखिए सहारा को एक प्राइवेट पर्सन चलाते थे, ठीक है, लेकिन एलआईसी को अपना सरकार चलाती है। तो दोस्तों सरकार चलाती है एलआईसी को और सहारा को मतलब कोई पब्लिक चलाते थे, मतलब एक प्राइवेट पब्लिक चलाते थे। तो इसमें दोस्तों बहुत अधिक डिफरेंस होता है। उसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को सेकेंड पॉइंट में बात करूंगा। तो यहां पर दोस्तों देख सकते हो कि ये जो प्लान है इसमें आप पैसा कैसे कैसे जमा कर सकते हो। तो मंथली जमा कर सकते हो दोस्तों, क्वार्टरली जमा कर सकते हो, उसके अलावा दोस्तों हाफ ईयरली और एनुअली भी पैसा को जमा कर सकते हो। मतलब दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोगों को पैसा कैसे जमा करना है। मान लो दोस्तों अगर आप सेविंग ज्यादा अच्छा करके पहले से रखे हो तो मंथली वाइज भी एलआईसी में इसमें पैसा जमा कर सकते हो, या फिर अगर आप चाहते हो तो क्वार्टरली या फिर हाफ ईयरली या फिर ईयरली जमा कीजिए। उसके अलावा दोस्तों देख सकते हो जैसे कि ये प्लान का टर्म कितना साल के लिए आप प्लान को ले सकते हो। तो मिनिमम दोस्तों 10 साल का, मैक्सिमम 25 साल का। तो 10 से शुरुआत है, 25 खत्म है। उसके अलावा दोस्तों देखिए ये प्लान में मिनिमम एंट्री क्या है, मतलब दोस्तों देखिए ये जो प्लान है आप लोगों के घर में जैसे नया बच्चा का जन्म होता है या फिर आप लोगों के घर में 13 साल से कम के जितने भी बच्चे आप वो लोग के लिए ये प्लान करवा सकते हो। क्योंकि दोस्तों देखिए बच्चे के फ्यूचर के लिए आप प्लान लेते हो तो काफी अच्छा बात होता है, तो आप ये ले सकते हो प्लान को। ये देखिए दोस्तों मिनिमम एंट्री 30 दिन से बच्चा, मान लीजिए आप लोगों के घर में हाल ही फिलहाल में कोई बच्चा का जन्म हुआ जिसका 30 दिन तक हो गया है, मतलब एक महीना बच्चा का हो गया, तो एक महीना बच्चे से लेकर आप 13 साल के बच्चे तक का मिनिमम इसमें मतलब मिनिमम एक महीना है और मैक्सिमम 13 साल, मतलब एक महीना से लेकर 13 साल के बच्चों के लिए यह प्लान आप करवा सकते हो। उसके अलावा दोस्तों मैं बात करूंगा मैक्सिमम मैच्योरिटी का, तो 25 ईयर पे इन लोगों को पैसा मिल जाएगा। मतलब मान लो दोस्तों आप पैसा को जमा करोगे तो आप लोगों को 25 साल में ये प्लान पे पैसा वगैरह सारा कुछ आप लोगों को मैच्योरिटी डेट पे मिल जाएगा। उससे पहले दोस्तों आप लोगों को और समझना है ये प्लान को डीपली, ताकि आप लोगों को आगे चल के कोई भी दिक्कत ना आए। तो उसके अलावा दोस्तों देख सकते हो जैसे कि मिनिमम, मतलब मिनिमम दोस्तों ये प्लान में आप 2 लाख रुपया जमा कर सकते हो। तो 2 लाख को अगर आप चाहो तो मतलब दोस्तों मंथली वाइज जमा कीजिए, या चाहिए तो एनुअली कर लीजिए, या तो क्वार्टरली कीजिए। तो दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड करता है। मिनिमम इसका 2 लाख रुपया एंट्री है, और अगर मैं मैक्सिमम का बात करूंगा तो दोस्तों ये प्लान में आप कितना भी पैसा जमा कर सकते हो, मैक्सिमम का कोई लिमिट नहीं है। तो दोस्तों ये आप लोगों के लिए काफी अच्छा बेनिफिट वगैरह है। उसके अलावा दोस्तों देख सकते हो यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों जिसको मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। देखिए दोस्तों जैसे यहाँ पर लिखा हुआ rider available, no rider for life assured but premium waiver benefit P W B.
अवेलेबल फॉर प्रपोजर, मतलब दोस्तों इसको आप ये पॉइंट को बहुत अच्छे से आप लोगों को समझना होगा। देखिए दोस्तों ये पीडब्ल्यूबी, ये मतलब फैसिलिटी का मतलब ये होता है, देखिए ये तो प्लान बनाया गया है दोस्तों बच्चों लोग के लिए, जैसे कि एक महीना से लेकर तेरह साल के बच्चों के लिए ये प्लान है। मान लीजिए दोस्तों ये तो बच्चा तो पैसा जमा नहीं करेगा, बच्चा तो कोई कमाता उमाता है नहीं अभी, तो बच्चा का गार्जियन ये पैसा को जमा करेंगे। तो दोस्तों मान लो इन केस भगवान ना करे अगर जो भी गार्जियन है बच्चे के, जो ये प्लान को करवाए है अपने बच्चे के नाम पे, उनका इन फ्यूचर अगर डेथ वगैरह हो जाता है तो ये प्लान दोस्तों चालू रहेगा, इसमें पैसा नहीं भी जमा, मतलब नहीं जमा करने का जरूरत है, लेकिन प्लान आप लोगों का कंटिन्यू रहेगा। मतलब इसका क्या हुआ कि ये प्लान में पैसा जमा करना आप लोगों का माफ कर दिया जाएगा। यही दोस्तों पीडब्ल्यूबी का फैसिलिटी का मतलब होता है, मतलब आप लोगों का प्लान कंटिन्यू रहेगा लेकिन आप लोगों का पैसा वगैरह सारा कुछ सरकार की तरफ से ये जमा कर दिया जाएगा प्लान में, मतलब एलआईसी में फैसिलिटी दोस्तों यही है पीडब्ल्यूबी का। उसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को अगले पॉइंट पर लेकर चलता हूं। तो नेक्स्ट पॉइंट पे दोस्तों यहाँ पर जैसे कि देख सकते हो फीचर्स एंड बेनिफिट। तो दोस्तों इसमें और भी बेनिफिट आप लोगों को मिलने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर डेथ बेनिफिट, मान लो दोस्तों जो भी बच्चों का आप ये एलआईसी प्लान करवा के रखे हुए हो, मतलब दोस्तों एक महीना से लेकर तेरह साल के बच्चों के लिए ये प्लान है। मान लो भगवान ना करे अगर उनका डेथ वगैरह किसी का हो जाता है तो ये प्लान में दोस्तों दुगना पैसा मिलेगा। मान लीजिए दोस्तों जब से प्लान शुरू हुआ है आप लोगों मान लो एक साल दो साल ये प्रीमियम पेड किए हो आप, और भगवान ना करे दोस्तों ऐसा डेथ वगैरह हो जाता है तो जितना का सम एश्योर्ड होगा उसका दुगना मिलेगा। कब? जब एक्सीडेंटल डेथ रहेगा तब, और नॉर्मल डेथ पे दोस्तों जितना का सम ऑफ एश्योर्ड रहेगा उतना मिल जाएगा आप लोगों को। उसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को सारा चीज समझाता हूं। यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों जैसे सर्वाइवल बेनिफिट है, तो सर्वाइवर बेनिफिट भी दोस्तों इस प्लान में आप लोगों को मिलने वाला है। उसके अलावा दोस्तों आप लोगों को मैं अगले पॉइंट पे लेके चलूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो जैसे सरेंडर वैल्यू है, तो सरेंडर वैल्यू का मतलब दोस्तों ये होता है कि मान लो दोस्तों ये प्लान को आप अपने बच्चों के लिए कराए हो, इन फ्यूचर मतलब मान लो एक साल दो साल के बाद आप लोगों को ये प्लान मतलब मान लो अच्छा नहीं लगता है तो ये प्लान को आप रिटर्न भी कर सकते हो एलआईसी ऑफ इंडिया को। उसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को अगले पॉइंट पर लेके चलूंगा। तो ये देख सकते हो जैसे इस पॉइंट भी बहुत दोस्तों इंपॉर्टेंट है। तो ये पॉइंट दोस्तों क्या है, देखिए मान लीजिए सम ऑफ एश्योर्ड का मतलब होता है कि जितना लाख मतलब जितना पैसा के लिए आप ये प्लान को लिए हो, ठीक है, तो उसमें से दोस्तों आप लोग लोन भी ले सकते हो इन फ्यूचर। मान लो आप लोगों को लोन का जरूरत है तो ये पॉलिसी से मतलब ये एलआईसी के पॉलिसी से आप लोन भी ले सकते हो एलआईसी ऑफ इंडिया के तरफ से, या फिर बैंक से भी आप लोगों को लोन मिल जाएगा। तो ये दोस्तों लोन का फैसिलिटी कब मिलने वाला है, मिनिमम आप लोगों का लोन का जो प्रीमियम है दो साल तक जमा होना चाहिए, तो आप लोगों को लोन का भी फैसिलिटी मिल जाएगा।
उसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को अगले पॉइंट पर लेकर चलता हूं। तो यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, यहाँ लास्ट पॉइंट में लिखा हुआ है इनकम टैक्स बेनिफिट। दोस्तों देखिए, अगर आप इनकम टैक्स स्लैब के अंदर आते हो तो आप लोगों को हर एक साल इनकम टैक्स तो फाइल करना पड़ता होगा, आईटीआर वगैरह आप जमा करते होंगे। तो दोस्तों देखिए, इसमें क्या है कि प्लान वगैरह एलआईसी करवाते हो तो कुछ इनकम टैक्स में आप लोगों को छूट मिलता है, मतलब कुछ आप लोगों को मतलब पैसा वगैरह कम जमा करना पड़ता है। ये भी बेनिफिट आप लोगों का अच्छा है दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों मैं आप लोगों को अगले पॉइंट पर लेकर चलता हूं। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हो लेट्स अंडरस्टैंड प्लान। तो अब आइए दोस्तों हम लोग प्लान को समझते हैं। देखिए दोस्तों, मैं एक एग्जाम्पल के आ, एक मतलब ये एग्जाम्पल है, इसके थ्रू आप लोगों को पूरा प्लान समझाता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो लिखा हुआ पांच लाख का प्लान है। मान लीजिए दोस्तों ये पांच लाख का प्लान आप अपने बच्चे के नाम पे करवाते हो, ठीक है। तो पांच लाख का प्लान दोस्तों देखिए इसमें क्या है प्लान का, अब आप लोगों का इंपॉर्टेंट पॉइंट यहां से शुरू होता है। देखिए दोस्तों ये पांच लाख को आप लोगों को सात साल में जमा करना है, ठीक है। सात साल में ये पांच लाख रुपया को आप लोगों को जमा करना है सात साल में। उसके बाद आप लोगों को दस साल, मतलब दोस्तों उसके अलावा आप लोगों को दस साल पैसा को छोड़ देना है। तो सात और दस कितना हुआ, तो सत्रह साल हो गया, ठीक है। ये सत्रह साल हो गया दोस्तों। उसके अलावा आगे पॉइंट में मैं आप लोगों को लेके चलता हूं। तो उसके अलावा दोस्तों सात और दस सत्रह साल हो गया। पच्चीस साल पर वो बच्चों को, मतलब जब भी उनका पच्चीस साल पूरा हो जाएगा, मैच्योरिटी डेट पे उन लोगों को क्या बेनिफिट वगैरह मिलने वाला वो भी बताऊंगा। बने रहे दोस्तों Video पे। तो देख सकते हो दोस्तों, जैसे कि मैं पांच लाख का एग्जाम्पल दिया हूं, तो यहां पर दोस्तों ये चार्ट में आप देख सकते हो जैसे कि लिखा हुआ है yearly wise, half yearly, quarterly, monthly. मान लो दोस्तों आप ईयरली पैसा को जमा करते हो तो आप लोगों को अस्सी मतलब चौरासी हजार चार मतलब सॉरी चौरासी हजार चौवालीस रुपया दोस्तों जमा करना होगा हर एक साल, मतलब हर एक साल तक चौरासी हजार चार सौ चौवालीस रुपया जमा करना होगा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर मान लो इसी पैसा को आप हाफ ईयरली करते हो जमा कितना, तो आप लोगों को बयालीस हजार सात सौ अस्सी रुपये के आसपास आप लोगों को जमा करना होगा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगर अब मैं बात करूंगा क्वार्टरली, तो आप लोग क्वार्टरली करोगे तो इक्कीस हजार पांच सौ बिरासी रुपया आप लोगों को हर एक क्वार्टरली पे जमा करना होगा। और मंथली में दोस्तों देखोगे ये मंथली स्कीम है, तो मंथली में देखोगे तो सात हजार दो सौ छत्तीस रुपया पर मंथ आप लोगों को जमा करना होगा। तो दोस्तों कितने साल के लिए जमा करना होगा, तो ये आपके ऊपर डिपेंड होता है दोस्तों कितने साल के लिए ये प्लान आप करवाए हुए हो। जैसे कि मैं स्टार्टिंग में बताया दस साल के लिए है, आप दस साल के लिए करवाए हो तो दस साल तक आप लोगों को पांच लाख रुपया को दस साल में मतलब आप लोगों को जमा कर देना होगा। तो वो जो पांच लाख रुपया को है आप अगर चाहते हो तो साल में भी जमा कर सकते हो, और चाहते हो तो दोस्तों हाफ ईयरली या फिर क्वार्टरली या फिर मंथली वाइज भी कर सकते हो। तो दोस्तों जो भी बेनिफिट है आगे चल के मैं और भी बताऊंगा। तो यहां पर दोस्तों जैसे कि एक और चार्ट है, इसमें आप देख के और समझ जाओगे अच्छे से। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये तो चार्ट हो गया, मतलब वो पहले वाला चार्ट था फर्स्ट साल का, ये हो गया दोस्तों सेकेंड साल का। तो इससे भी आप एक बार बढ़िया तरीका से देख लीजिएगा कितना कितना जमा करना है। मैं आगे लेके चलता हूं आप लोगों को, मेन एक और बेनिफिट है उसके बारे में समझाता हूं। तो दोस्तों जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है, देखिए दोस्तों अगर मान लो पांच लाख रुपया को आप जमा कर रहे हो, ठीक है, ये नहीं मैटर करता कि कितने साल में किया, दस साल के लिए भी कर सकते हो, पंद्रह साल के लिए भी। तो दोस्तों अगर मान लो मैं एग्जांपल देता हूं, दस साल के लिए आप ये प्लान अपने बच्चे के नाम पे करवाए हुए पांच लाख का, ठीक है, तो आप लोग मंथली वाइज या फिर क्वार्टरली या फिर हाफ ईयरली या फिर ईयरली जमा कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आप लोगों को देख सकते हो, आप लोगों का पूरा साल में पैसा जैसे पांच लाख का करवाओगे तो इसमें दोस्तों जीएसटी वगैरह ऐड करके टोटल पांच हजार मतलब पांच लाख सतहत्तर हजार चार सौ चौवन रुपया जमा होगा आप लोगों का दस सालों में, ठीक है दोस्तों। तो दस सालों में इतना जमा होगा। उसके बाद मैच्योरिटी डेट पे आप लोगों को कितना पैसा मिलेगा, तो यहां पर दोस्तों देख सकते हो ग्यारह लाख अस्सी हजार रुपया आप लोगों को मैच्योरिटी डेट पर मिलेगा। मैच्योरिटी डेट दोस्तों जब पूरा होगा आप लोगों का तो ये ग्यारह लाख अस्सी हजार रुपया मैच्योरिटी डेट पे मिलेगा।